जिला कांगडा के गगल थाना के अंतिगरत महिला से सामुहिक दुशकरम का मामला सामने आया है मामले में और ओपी साथ लोगों के खिलाप गैंग रिप का मामला धर्श किया गया मामला उजागर होने पर फॉरेसिंग टीम ने स्पोर्ट से साक्षे जुटाएं हैं पुलिस भी इस मामले में हर पहलू को द्यान में रखकर जांच कर रही है पुलिस ने मिली जानकारी के अनुसार एक महिला ने गगल पुलिस थाना में सामुहिक दुशकरम की शिकायत करते हुए साथ लोगों पर सामुहिक दुशकरम के आरोप लगाए है महिला की शिकायत पर सातों आरोपियों को डीटेंग कर लिया गया है पुलिस ने मिली जानकाई के अनुसार महिला से सलोल और मेकलोड गंज में दुशकर्म किया गया है जिसके चलते फॉरेसिंग टीम ने दोनों ही स्पोर्ट से भी सक्से जुटाएं हैं उदर डीएसपी कांगडा सुनील राणा ने कहा कि सुबा एक महिला ने सात लोगों के किलाप गैंग रेप की शिकायत की है जिसके तहट सात लोगों के किलाप गैंग रेप का मामला दर्च किया गया है इन सातों लोगों को डिटेन कर लिया गया है तथा उन से पुछताच की जा रही है मामले में दो स्पोर्ट हैं एक मैगलोड गंच और दूसरा सलोल में दोनों स्पोर्ट पर फारेसिंग टीम ने बिजिट कर साक्षे जुटाए हैं सबी पहलों को द्यान में रखकर जाच की जा रही है सातों आरोपियों को गिर्टार किया जाएगा और पीडित महला का मेडिकल करवा लिया गया है ये गटना पिछले कल की है जिसमें गैंग रेप के तहत मामला दर्श किया गया है पिछले रात को जो है सुबा के टाइम में एक महला ने शिकायद किया 32 वर्शी महला है और उसने शिकायद की है सात लोगों के खिलाफ तो सात लोगों के खिलाफ गैंग रेप का मामला दर्श किया गया है और उनमें से सातों के जो लोग हैं उनको detain कर लिया गया है उनसे interrogation चल रही है और जो sport है sport का विजिट forensic team से भी करवाया गया है sport जो है एक स्लोल में है और एक मकलोडगंग में है तो दोनों जगा फोरेंसिक team में विजिट किया है और evidence collect किया है कर रहे हैं उसमें भी सभी एंगल से जो है इन्वेस्टिकेशन जारी है और इनको अरेस्ट किया जाएगा एक्यूज को और जो विक्टिम है उसका मेडिकल करवा लिये गया है तो कितने दिन जो है इसके साथ यह घटना घटी है जो महिला ने क्या दिया यह जो घटना है यह पिछले कल की है एक दिन की ही बात है इसमें गैंग रेप के तहट जो है मामला दर्ज किया गए